Hey guys, welcome back to my channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम। सो गाइस, थंबनेल में आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि आज की ये रीडिंग कैसी है। ये पिकअप आइल रीडिंग नहीं है, कलेक्टिव एनर्जी चेक इन है। उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि दी आप Collective Reading किया कीजिए, क्योंकि हमें कार्ड्स को सिलेक्ट करने में दिक्कत होती है। हालांकि मैंने उनको बताया भी था सोल्यूशन कि किस तरीके से सिलेक्ट करना है, लेकिन उसके बाद भी मैंने क्योंकि प्रॉमिस भी किया था कि उन लोगों के लिए भी मैं रीडिंग करूंगी, तो मैं देखिए रीडिंग लेकर आ गई। सो <clears throat> current feelings को लेकर हम देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं या जिनके बारे में आप सोच रहे हो, जो भी हो सकते हैं, उनकी current feelings आपको लेकर क्या है। लेकिन गाइस, ये जनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है कि सभी के साथ रेजोनेट करे। तो अगर ऐसा होता है कि ये रीडिंग आपसे रेजोनेट नहीं करती है तो मैं फिर से डालूंगी, क्योंकि मैं अब डालती रहूँगी। ओके, इस तरीके की कलेक्टिव एनर्जी चेक इन मैं करती रहूँगी, तो आप फिर अगला वीडियो देख सकते हो। ऑलराइट, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उदास होने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस बार आपको जवाब नहीं मिला तो अगली बार आपको मिल जाएगा। और current feelings को लेकर मैं पिका कार्ड भी रखूँगी, ठीक है ना। तो दोनों ही तरह की मैं रीडिंग्स डालूँगी। पूरी कोशिश करूँगी कि आपकी जो भी इच्छाएं हैं उनको पूरा कर सकूं और आपके सवालों के जवाब मैं दे पाऊँ। <laughs> और गाइज़, मैं यहाँ पर मैसेजेस भी देखूँगी, बाबा की तरफ से भी मैसेजेस हैं वो भी आपके लिए देखूँगी। और अगर मुझे कुछ लगा कि मुझे आपको कुछ बताना चाहिए तो वो भी मैं करूँगी, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं किन के लिए आती है ये रीडिंग, किन लोगों के लिए मैसेजेस आते हैं, क्योंकि उसी से पता चल पाएगा ना, मतलब आपसे रेजोनेट करे, आपके लिए है या नहीं है। तो मैं पहले जो भी मुझे दिखेगा मैं आपको बताऊंगी ताकि कंफर्म हो सके। वैसे अगर मैं current feelings बताऊं तो ये हो जाता है पता नहीं किसके लिए मैसेजेस है किसके लिए नहीं, राइट। सो मैं पहले क्लियर करूँगी और अगर ये आपसे रेजोनेट करता है तो आप फिर रीडिंग आगे देखिए, अदरवाइज़ आप नहीं देखें। ऑलराइट, कंफर्म हो जाएगा तो ये है कि फिर जो भी आउटकम्स आते हैं वो आपको अच्छे लगते हैं कि हाँ हमारे लिए ही है ये रीडिंग। तो पिका कार्ड नहीं है, लेकिन उस तरह से ही मैं कोशिश करूँगी कि आपको बता सकूँ, सब कुछ क्लियर कर सकूँ। <clears throat> I think block हैं आप लोग, उन्हीं लोगों के लिए मैसेजेस आ रहे हैं। जो कार्ड अभी आया उससे मुझे लगा। पीछे से अगर आवाज़ आ रही है गाइस तो उसके लिए सॉरी। <laughs> टीवी ऑन है क्योंकि सभी लोग देख रहे हैं भाई टीवी, क्या करें। <laughs> चलिए देखते हैं। यहाँ पर है नाइन ऑफ सोर्ड्स, और बेशक ये एनर्जी आप लोगों को पता है कि कैसी है। चलिए देखते हैं, सारे कार्ड्स देखते हैं एक एक करके। सबसे पहला कार्ड देखेंगे, यहाँ पर है सिक्स ऑफ पेनिकल्स, यहाँ पर है temperance. Six of pentacles and temperance, energy same ही है। Fortune, okay. King of pentacles, alright, two of cups, and four of cups. Just a minute guys. <coughs> Okay guys, तो मैं क्लियर कर दूं कि ये आज जो मैसेजेस मिल रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से वो किन के लिए हैं। सबसे पहली बात, आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक किया हुआ है, जो कि मैं पहले ही कह रही थी, ठीक है। और अगर आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक नहीं किया है गाइस, तो बात बहुत ही कम हो रही है, ना के बराबर, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर जो जैसे एनर्जी मुझे मिल रही है वो यही है कि ब्लॉक है कोई ना कोई, और मुझे आपके पार्टनर की तरफ से ही लग रहा है <clears throat> कि उन्होंने आपको ब्लॉक किया है, ठीक है। उन्हीं के लिए रीडिंग है। अगर नहीं किया है आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक तो बात ना के बराबर ही हो रही है गाइस। मैं वही कहूँगी कि जिन लोगों को ब्लॉक किया गया है ना, वही ये रीडिंग देखिए, ठीक है, क्योंकि उन्हीं के लिए मुझे बहुत ज़्यादा एनर्जी मिल रही है। अगर आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक नहीं किया है तो आप अगली वीडियो देख लेना। ऑलराइट, सो यहाँ पर तो यही है कि आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक किया है और किस वजह से ब्लॉक किया है या कैसे आप लोग ब्लॉक हुए हो वो मैं यहाँ पर क्लियर करूँगी। तो देख लीजिए कि आपसे रेजोनेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो फिर ये रीडिंग, फिर ये मैसेजेस भी आप ही लोगों के लिए हैं।
ओके गाइस, तो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि शुरुआत में तो सब कुछ बहुत अच्छा था, ऑलराइट, सब कुछ बहुत अच्छा था और आप दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त थे। एंड मुझे ऐसे लगता है कि हो सकता है आप लोग सोशल मीडिया के थ्रू मिले हों, ठीक है, फेसबुक या फिर व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम, कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी आप मिले हो, या फिर हाँ आप लोग डिस्टेंस में हैं, ठीक है, तो ये डिस्टेंस कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे वही लग रहा है कि सोशल मीडिया के थ्रू आप लोग मिले हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि आप लोग आमने सामने से कभी नहीं मिले, ठीक है, कुछ लोगों के लिए, सभी के लिए नहीं, कुछ लोगों के लिए। और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि आप लोग मिल चुके हो, लेकिन फिर भी आप लोगों की इतनी बातचीत नहीं हुई है। ओके, आप लोगों ने डेट तो नहीं किया है एक दूसरे को, डेट नहीं किया मतलब मुझे यहाँ पर लग रहा है कि कन्फेस भी नहीं किया आप लोगों ने अपना एक दूसरे से प्यार। आप लोगों का कनेक्शन कुछ ऐसा रहा होगा शुरुआत में जबकि आप लोग मिले हो <clears throat> उस वक्त काफ़ी अच्छा था और आप लोगों की दोस्ती हुई और बहुत गहरी हुई बहुत जल्दी, ठीक है, जितना आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे। मतलब कि आप लोग एक दूसरे से मिले, हो सकता है इन्होंने आपको रिक्वेस्ट भेजी हो फेसबुक पर या आपने इनको रिक्वेस्ट भेजी हो, ठीक है, और फिर बात हुई और जैसे आपको लगा हो कि 2-3 दिनों में ही कुछ ऐसा हो गया कि फ्रेंडशिप बहुत ज़्यादा गहरी हो गई। जब आपने इनको देखा होगा तो आपको लगा होगा कि आप इनको बहुत पहले से जानते हैं, और हो सकता है इन्होंने भी आपसे कहा हो कि आपसे बात करने के बाद में ऐसे लग रहा है जैसे मैं आपको बहुत पहले से जानता हूँ या जानती हूँ। ओके, ऐसा हो सकता है। दोनों में कंपैटिबिलिटी इतनी अच्छी रही है कि मे बी ऐसा हुआ हो कि जो कुछ आपके साथ होता आया है अब तक, बचपन से लेकर अब तक, वही इनके साथ होता रहा हो, ठीक है। तो मे बी जब आप लोग बात करते हो तो आप लोग इस तरीके से करते हो। जस्ट अ मिनट गाइस, हाँ मैं पानी पी लूँ, मैं हमेशा पानी पीती हूँ वीडियो में ही, ऐसा क्यों? <laughs> क्योंकि रीडिंग करती रहती हूँ ना काफ़ी सारे लोगों की, तो बोलते बोलते जब तक वीडियो का नंबर आता है तब तक मेरे गले की ये हालत हो जाती है। ओके, तो जब आप लोग मिले होंगे तो उस वक्त हो सकता है आपने कहा हो कि अरे ये चीज़ें तो मेरे साथ भी होती रही हैं बचपन से लेकर आज तक, और इन्होंने भी कहा हो कि अरे ये तो मेरे साथ भी होता रहा, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ हो आपके लुक्स में भी, मतलब जैसे आप लगते हैं वैसे ये भी लग सकते हैं। कलर को लेकर मैं कह रही हूँ, हो सकता है कलर एक जैसा हो या फिर आईज़ या फिर कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपको लगता हो कि आप दोनों ट्विंस हैं, ये वाली फीलिंग आती हो आप लोगों को। <clears throat> एंड बहुत ज़्यादा आप लोग क्लोज भी रहे हो, और मुझे ये भी लग रहा है कि कुछ लोगों के लिए तो ये हो सकता है फर्स्ट लव हो, लेकिन बहुत से लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि आप दोनों ही अपने अपने कार्मिक से छूट कर एक दूसरे से मिले थे। हो सकता है इनका कोई कनेक्शन रहा हो पहले, ठीक है, और ये उससे बाहर आए या उससे बाहर आना चाहते थे क्योंकि वो इनकी कार्मिक थी या था। उस वक्त इन्होंने आपको अप्रोच किया, आपसे बात की, इन्होंने सोचा कि आपसे बात करने के बाद शायद ये भूल जाएं अपना पास्ट, और हो सकता है आपके साथ भी ऐसा हुआ हो, ठीक है, हो सकता है ऐसा। उस वक्त आप दोनों ने बातें करना शुरू किया और मे बी आपका ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा आपको अप्रोच करता रहा, बहुत ज़्यादा आपसे बातें करना, कॉल करना, मैसेजेस करना, और मे बी आपकी तरफ से उतना ना हो उस वक्त, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आपको लगता होगा कि जैसे ये जो बंदा है या बंदी है इसको बहुत ही पहले से जानते हैं हम, ठीक है। जो सोलमेट कनेक्शन होता है, या हो सकता है अगर आपको ट्विन फ्लेम के बारे में पता है तो हो सकता है आपको लगा हो कि ये आपके ट्विन है, ओके, तो ऐसा हो सकता है क्योंकि यहाँ पर टू ऑफ कप्स है, यहाँ पर टेम्परेंस है, तो ये जो कार्ड्स हैं ये मुझे बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं आपको ऐसे लगा होगा कि एंजल्स ने ही इस बंदे को या बंदी को आपके पास भेजा है क्योंकि आप चाहते थे कि आपको ऐसा पार्टनर मिले, ओके। लेकिन यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है जो कि ये बताता है कि शायद आप दोनों के बीच में एक साइकिल चल रहा है और इसकी शुरुआत तब हुई जब शायद आप इनके क्लोज आए हों ज़्यादा। जैसे कि मैंने कहा कि हो सकता है शुरुआत में ये ज़्यादा आपको अप्रोच करते रहे, उस वक्त आपने इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन जब आपने ध्यान दिया उस वक्त ही चीज़ें पलट गई, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून के साथ में ये जो फोर ऑफ कप्स का कार्ड आया है जो कि ये बताता है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसा था कि जब आपका ध्यान नहीं था तो इनका ध्यान आप पर था, और जब आपका ध्यान गया तो इनका ध्यान हट गया, ठीक है। कुछ परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि बातचीत होना बंद हो गई। हो सकता है इस पर्सन ने कुछ ऐसा अपना व्यवहार कर लिया कि जब आप बात करते हो तो मैसेजेस करना छोड़ दिया, मतलब आप मैसेज करते हो तो रिप्लाई नहीं करते, आप कॉल करते हो तो कॉल पिक नहीं करते, ठीक है। जैसे ये बंदा बैठा हुआ है, ठीक है ना, ये देखिए यहाँ पर इनको कप मिल रहा है, लेकिन ये चुपचाप हाथ बांध कर बैठे हुए हैं, इनको नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये जैसे कि इन्होंने अपने हाथ बांध लिए, चुपचाप होकर बैठ गए कि मुझे बात ही नहीं करनी, कुछ डिस्कस ही नहीं करना।
हो सकता है ये आपको ब्लॉक करते भी रहते हो, ठीक है, पहले भी ब्लॉक किया हो, फिर अनब्लॉक किया, फिर ब्लॉक किया, फिर अनब्लॉक किया। और उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है, भले ही इन्होंने आपको बताया हो या ना बताया हो, लेकिन मैं जो मुझे यहाँ दिख रहा है वो मैं आपको बता देती हूँ कि इसका रीज़न ये है कि जब इस पर्सन को ये लगा कि ये ज़्यादा क्लोज़ हो रहे हैं आपसे तो ये डर गए। इनका अगर पास्ट में कोई रिलेशनशिप किसी के साथ रहा है ना, तो अगर वो टूटा है, अगर ऐसा कुछ है इनके साथ में, नहीं बताया है तो मैं बता रही हूँ, बताया है तो आपको फिर कंफर्म हो जाएगा कि इनका जो भी रिलेशनशिप रहा होगा ना, जिसके भी साथ में, इनके पार्टनर ने इनको सिर्फ इसलिए छोड़ा होगा क्योंकि स्टेबल नहीं है, ठीक है, स्टेबिलिटी नहीं होगी, या तो इनका जॉब अच्छा नहीं होगा या बिजनेस, या इनके पार्टनर को ऐसे लगा कि इनके साथ में एक अच्छा फ्यूचर नहीं हो सकता, तो वो रीज़न रहा होगा जिसकी वजह से इनके पार्टनर ने इनको छोड़ दिया, ठीक है ना। वही चीज़ इनके दिमाग में बस चुकी है। इनको ये लगता है कि अगर आपको किसी लड़की या किसी लड़के के साथ में रहना है तो पहले आपको अपने आप को इतना स्टेबल बनाना होगा ताकि आप पूरी हिम्मत के साथ ये कह सके कि हाँ मैं कुछ हूँ, गर्व के साथ में, ठीक है ना, कि मैं कुछ हूँ। क्योंकि पैसा ही देखते हैं सब, ये इनके दिमाग में चलता है कि पैसा ही देखते हैं, पैसे से ही सब कुछ होता है। और अगर आपको बराबरी का रिश्ता चाहिए तो ज़रूरी है कि आप कुछ बन जाएं, आप किंग ऑफ पेनिकल्स बन जाएं, उसके बाद ही कुछ पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं, ठीक है ना। तो जब तक ये नहीं हो जाता, ये किसी भी लड़की या लड़के से बात नहीं करेंगे, और अगर इनको लगेगा कि ये क्लोज़ हो रहे हैं तो बेहतर है कि ये पीछे हट जाएंगे। हो सकता है इन्होंने आपको ये चीज़ बताई हो, तो अगर बताई है तो कंफर्म अच्छे से हो गया यहाँ पर, अगर नहीं बताई है तो मैं आपको बता रही हूँ। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है कि आपको लग रहा होगा कि आपने कुछ गलत कर दिया इस वजह से ऐसे हो गया, या इनके पास्ट में ऐसा हुआ इस वजह से ऐसा हो गया। नहीं, यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है जो कि ये बताता है कि ये होना ही था, ये ज़रूरी था, ये आपने या इन्होंने नहीं किया है, ये होना ही था, रिटर्न था, ठीक है ना, इसलिए ऐसा हुआ। जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ, आपकी इंट्यूशन वैसे आपको बता देती होगी कि ये पर्सन आपका कौन है, लेकिन जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ मुझे लग रहा है कि या तो सोलमेट कनेक्शन है या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, कुछ तो ज़रूर है यहाँ पर।
कार्मिक तो मुझे नहीं लग रहा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये तो मुझे दिख रहा है कि आप लोगों का यूनियन होगा, लेकिन एक समय के बाद में। तो इसका मतलब है कि ये जो आपका सेपरेशन हुआ है या ब्लॉकिंग जो भी चल रही है, तो ये इसलिए हो रहा है ताकि आप अपने आप को और ज़्यादा बेहतर बना सको, आपकी सेल्फ ग्रोथ के लिए। सो बेशक ये जो आपका कनेक्शन है या तो सोलमेट कनेक्शन है या ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, उन्हीं लोगों के लिए ये आज के मैसेजेस आ रहे हैं। तो ये तो जो दिख रहा था मुझे वो मैंने आपको बताया, आपसे रेजोनेट कर रहा है तो आप कंटिन्यू रखिए, वीडियो देखिए। अब देखते हैं आपके पर्सन के current feelings आपको लेकर, और अगर आपसे रेजोनेट नहीं कर रही है तो आप अगली बार देख लेना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ओके, देखिए मैं जो कह रही थी वही कार्ड्स आ रहे हैं। देख और भी देख लेती हूँ फिर बताती हूँ। <laughs> Okay, and ace of pentacles. Okay, तो जो लोग tarot देखते रहते हैं ना उनको तो समझ आ गया होगा मैं जो बता रही थी वही है, लेकिन जो लोग नए हैं उनको मैं बता देती हूँ। देख लीजिए यहाँ पर कार्ड्स क्या हैं। यहाँ पर है 7 of pentacles, hangman and ace of pentacles. Alright, so यही रीज़न है जिसकी वजह से आपसे बात नहीं कर रहे हैं। और इन्होंने ब्लॉक भी अगर किया है तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि यही रीज़न रहा है ब्लॉक करने का। लेकिन ये मैं इसे एक बार क्लैरिफाई करूँगी फिर आपको बताऊँगी। <clears throat> Okay okay, ओहो, <laughs> ओके गाइस, तो पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि इनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं। करंटली ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा इनको सेल्फ वर्थ इश्यूज हो चुके हैं। ओके गाइस, ये समझ नहीं पा रहे कि ये क्या करें अपनी लाइफ में, पूरी तरीके से अपने कैरियर पर ध्यान दे रहे हैं और इनको ऐसे लगता है कि अगर इनका कैरियर नहीं बन पाया, अगर ये अच्छे से स्टेबल नहीं हो पाए तो इनकी लाइफ अटक कर रह जाएगी। ठीक है <clears throat> ठीक है ना। ये एक्चुअली चाहते हैं आपके साथ में एक नई शुरुआत करना। जो भी चीज़ें हो चुकी हैं आप दोनों के बीच में ना, उसको ख़त्म करके एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ये चाहते हैं एक स्टेबल रिलेशनशिप आपके साथ बनाना। ओके, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप, सिर्फ ऐसा नहीं कि टाइम पास किया और चल आप अपने रास्ते मैं अपने रास्ते, नहीं, वैसा नहीं है। ये चाहते हैं आपके साथ रहना, लेकिन ये अटका हुआ सा महसूस कर रहे हैं और इनको लग भी कहीं ना कहीं ऐसा ही रहा है कि ऐसा तो नहीं कि मैंने जो सोच कर रखा है वो हो ही ना पाए। ठीक है ना। यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है जो कि बताता है कि ये इनके अंदर बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस हाल फिलहाल नहीं है। इनको यही लग रहा है कि पता नहीं ये जो करना चाहते हैं ये वो कर पाएंगे या नहीं। कोई भी बिजनेस या जॉब जो भी करना चाहते हैं, इनको लग रहा है कि पता नहीं ये होगा या नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो बहुत ही अटका हुआ सा और कंफ्यूज्ड महसूस कर रहे हैं ये खुद को। इनके साथ एक प्रॉब्लम और है गाइज, मैं आपको बता दूं, मुझे ऐसे लगता है कि इनके साथ के जो लोग हैं ना वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, मतलब इनके सपोर्ट में नहीं है वो। अगर ये आगे बढ़ना चाहते हैं ना तो वो लोग इनको पीछे कर देते हैं, हटा देते हैं इनको ये बोल के कि अरे आप तो कुछ कर ही नहीं सकते, आपसे कुछ नहीं होने वाला। ठीक है ना। और ये सारी चीज़ें करने की वजह से इस बंदे को ये दिखाने में तो बहुत ऐसे करता होगा या करती होगी, जैसे आपसे रेजोनेट करे आप वैसे ले लो, ऐसे दिखाने के वक्त में ऐसे करते होंगे कि हाँ मुझसे बेहतर तो कोई है ही नहीं, मुझे तो सब कुछ आता है, मैं सब कुछ जानता हूँ, मैं ही सबसे बेहतर हूँ और मैं ना कभी रोता हूँ ना परेशान होता हूँ और मुझे तो मतलब मैं इतना स्ट्रांग हूँ ना कि कोई भी नहीं हो सकता, मेरे कंट्रोल में सारी चीज़ें हैं, मैं तो कुछ भी कर सकता हूँ। ठीक है ना। लेकिन अंदर से तो कुछ और ही है, अंदर से इनको ऐसे लगता है कि इनके कंट्रोल में कुछ भी नहीं है, ये लाइफ में कुछ नहीं कर सकते और ये बिल्कुल बेकार है। ठीक है, लूज़र। और इनके फ्रेंड्स जो हैं वो भी कहीं ना कहीं इसी तरीके के हैं जो कि इनको आगे बढ़ाने की बजाय, मोटिवेट करने की बजाय इनको डीमोटिवेट कर देते हैं। इनकी कंपनी अच्छी नहीं है।
अब अगर मैं आपसे कहूँ कि इन्होंने ब्लॉक क्यों किया आपको, अगर आपको इसका रीज़न नहीं पता है तो इसका रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे थे और मुझे लगता है ये जो ब्लॉकिंग हुई है ये बात होते होते नहीं हुई है। मुझे लगता है कि बात आप लोगों की पहले ही धीरे धीरे कम ही हो गई थी और उसके बाद इन्होंने आपको ब्लॉक किया, क्योंकि यहाँ पर ये जो कार्ड है स्ट्रेंथ का with 9 of pentacles and 3 of wands, मुझे ऐसे लगता है कि जब आपने ग्रो करना शुरू किया, हो सकता है आप कोई जॉब करते हो, कोई बिजनेस करते हो, या ऐसा हो सकता है कि जब आप इनसे अलग हुए, बातचीत करना आपने बंद किया ना, उस वक्त इनको ये लगा कि आप उदास हो गए, परेशान हो गए, लेकिन इन्होंने देखा आपको कुछ और ही। हालांकि आप थे अंदर से उदास ही, परेशान ही, क्योंकि यहाँ पर 3 ऑफ वॉन्ड्स है जो कि बताता है कि आपको वेट था इनका कि ये आपके पास वापस आएँ, आपसे बात करें, लेकिन आपने भी इनको वैसा ही दिखाया कि आपको कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। हो सकता है आपने सोशल मीडिया पर अच्छे अच्छे पिक्स डाले हों कि आप बहुत खुश हो, अपने फ्रेंड्स के साथ हो, एंजॉय कर रहे हो, ग्रो कर रहे हो, ठीक है ना। तो उन सारी चीज़ों को देखने की वजह से इस पर्सन को और ज़्यादा परेशानी हो गई और इसीलिए इस बंदे ने या इस बंदी ने आपको ब्लॉक कर दिया। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं शायद आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस थे और इस बंदे को पता था कि आपके पास ऑप्शंस हैं, ऑलराइट। और इस वजह से क्या हो रहा था, ये बंदा या बंदी जो भी है आपके बारे में, आपका जो पार्टनर है आपके बारे में 24 घंटे सोचने लग गया और सारी चीज़ों से ध्यान हट गया। आपको ग्रो करते देख, आपको आगे बढ़ता देख, लोगों के बीच में पॉपुलर होते देख, इनको ये लगा कि ये अचानक से क्या हो गया, कल ये कैसी थी और अचानक से कैसी हो गई, ठीक है ना, कि लोग इसके पीछे भाग रहे हैं। हो सकता है आपको इस बारे में पता भी ना हो, लेकिन इनको पता था। ऐसा हुआ ज़रूर है गाइस। आप लोग अगर विश्वास ना मानो ना तो पूछ कर जब आप लोगों की बात होने लग जाएगी तब आप पूछना, ये यही बात कहेंगे। सो इनके साथ इश्यूज हो गए क्योंकि खुद तो ये कमज़ोर खुद को महसूस कर रहे थे और आपको जब देखा आगे बढ़ते हुए तो इनको ये लगा कि पहले ही <laughs> ठीक है ना, पहले ही कॉन्फिडेंस नहीं था, पहले ही मैं ये सोच रहा था कि कैसे क्या होगा, कनेक्शन हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, कुछ ठीक होगा भी या नहीं होगा, और वहाँ पर ये और ज़्यादा आगे बढ़ती बढ़ती चली जा रही है और मैं तो वहीं पर अटक गया हूँ। तो इस तरीके की चीज़ें रहीं और जिसकी वजह से इस बंदे ने आपको ब्लॉक कर दिया कि ना मैं इसको देखूं और <clears throat> ना मुझे तकलीफ़ हो, क्योंकि ये चाहते थे खुद को आगे बढ़ाना, खुद के कैरियर के बारे में सोचना, लेकिन सोच नहीं पा रहे थे आपको देखते रहने की वजह से।
ठीक है ना। तो ये इनके साथ हुआ। करेंटली अगर मैं देखूँ तो करेंटली यही है कि अभी भी अपने कैरियर के ही बारे में सोच रहे हैं। इनको लग रहा है कि किसी तरीके से इनका कैरियर बने, कुछ नई शुरुआत हो, कुछ आगे बढ़े, लेकिन इनके साथ कुछ ऐसा हो रहा है कि चीज़ें आगे बढ़ ही नहीं रही, जहाँ पर थी वहीं पर है। और ये है कि इनकी एक तो कंपनी अच्छी नहीं है और शायद अभी इनकी किस्मत भी साथ नहीं दे रही। कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। Okay, Ace of Swords, Five of Swords, King of Cups. यानी कि बात करना चाहते हैं, देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, बात करना चाहते हैं लेकिन इनका ईगो इनको रोक देता है, ठीक है। फीलिंग्स बहुत हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं आपसे, और जैसे जैसे आपको ग्रो करते देख रहे हैं ना, इनके मन में और ज़्यादा रिस्पेक्ट आती जा रही है आपके लिए, और ज़्यादा प्यार आता जा रहा है, लेकिन इनका जो ईगो है ना वो रोक देता है। ये बात करना चाहते हैं, सोचते हैं बात करने का, लेकिन वही चीज़ है कि इनका ईगो इनको रोक देता है कि नहीं, बात नहीं करनी है। सी एनर्जी ओरेकल से देख लेते हैं क्या कार्ड्स आते हैं आपके लिए। जर्नी, एनवी, सी कह रही थी ना मैं, देखिए वही कार्ड आ गया। <laughs> अब तो यकीन हो गया ना आपको। थर्ड चक्रा, ओके, कुछ कार्ड्स मैं और निकालूंगी। देखिए हो गया ना कंफर्म, मैं कह ही रही थी आपके आगे बढ़ने से इनको दिक्कत हो रही है। Okay, man holding a heart, victory, <laughs> anxiety, alright. Bottom of the deck, action.
तो यहाँ पर कार्ड्स आप देख रहे हो, आपको वैसे ही समझ आ गया होगा, लेकिन मैं आपको फिर भी अच्छे से बताऊंगी। तो यहाँ पर कार्ड्स ये कह रहे हैं कि ये जो बंदा है या बंदी है, जो भी आपके पार्टनर हैं, चाहते हैं आपके साथ में आना, ठीक है, आपके पास आना, आपसे बात करना, आपको हग करना <laughs> आपको बहुत कुछ कहना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स बताना चाहते हैं। बहुत कुछ है यहाँ, बहुत कुछ है इनके मन में जो इन्होंने, इसीलिए यहाँ पर किंग ऑफ कप्स का कार्ड आया। स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं आपके लिए, कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, बहुत ही मुश्किल से करते हैं, कर तो लेते हैं लेकिन बड़ी ही मुश्किल से, ठीक है ना। बहुत तकलीफ होती है इनको ये करने में, लेकिन इनका ईगो इनको आपके पास आने नहीं देता। बहुत कुछ है इनके पास कहने के लिए, लेकिन वही चीज़ है कि ये एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन इनको लगता है कि अभी टाइम सही नहीं है, ठीक है ना, ठीक नहीं है। यहाँ पर ये जो कार्ड है वो तो मैं अगर नहीं भी बताऊँ तभी आपको समझ आ जाएगा, जो कि मैंने आपको बताया ही था कि इनकी जो फीलिंग्स हैं वो अजीब ही हैं, मतलब इनको अच्छा भी लगता है और इनको बुरा भी लगता है। ये आपको ग्रो करते देखते हैं, इनको खुशी भी होती है, लेकिन साथ साथ इनको जलन भी होती है। इनको ये लगता है कि आप इतना ज़्यादा ग्रो करते जा रहे हो, ऐसा ना हो कि आप इनको भूल जाओ। आपको इन्होंने देखा है शुरुआत से, मैं देख पा रही हूँ, जबकि आप शायद कुछ नहीं थे, ठीक है, जबकि आप स्ट्रगल कर रहे थे, आपको लोग नहीं जानते थे, उस वक्त से ही आपको जानते हैं और इन्होंने आपको देखा है कि किस तरीके से आप आगे बढ़ते गए हो, आपकी जर्नी को इन्होंने देखा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य में आ जाते हैं कि ऐसे कैसे, एकदम से इतना बदलाव कैसे। और वो बदलाव देखने से इनका प्यार भी, जो कि मैंने कहा था कि बहुत ज़्यादा सम्मान भी बढ़ गया है, प्यार भी बढ़ गया है, और कहीं ना कहीं ये पूरी तरीके से बस आपके बारे में सोचते हैं, आपको प्यार करते हैं और आपके साथ विक्ट्री भी चाहते हैं, लेकिन एनजाइटी है इन्हें, ठीक है ना, इनको एनजाइटी है कि ये सब कुछ करें तो कैसे करें। क्योंकि एक चीज़ मैं और देख पा रही हूँ गाइस, ये सोचते बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, और इनके साथ के जो लोग हैं ना वो भी ऐसे हैं कि अगर ये उनके पास सोल्यूशन मांगने जाएँ तो वो इनको ठीक से सोल्यूशन नहीं दें। और इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से आप लोगों का कनेक्शन इतना टफ हो गया है। आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा ना कि क्या करें क्या नहीं करें। इन्होंने आपको अटका कर रखा है, आपको कोई और अच्छा भी नहीं लग रहा होगा <laughs> है ना, क्योंकि कनेक्शन ही आपका ऐसा है, सोलमेट कनेक्शन है, तो बेशक आपको कोई और अच्छा नहीं लग सकता। और इनकी तरफ से भी आपको कोई जवाब नहीं मिल रहा होगा, यही रही होगी कंडीशन, I know. देखते हैं इनका विद इन 2 मंथ्स, देखते हैं कि इनका मूव क्या रहने वाला है आपकी तरफ। ओके, चलिए देखते हैं।
Okay, Ten of Wands, Page of Pentacles and यहाँ पर है the Lovers. <laughs> Okay, bottom of the deck में देखना चाहूँगी, यहाँ पर है नाइन ऑफ वॉन्ड्स। मैं आपको हमेशा दिखाती हूँ गाइस ताकि आप अच्छे से समझ सके रीडिंग। सो गाइस यहाँ पर वही है जो कि मैंने पहले कहा था, वही एनर्जी फिर से आ रही है। बहुत ज़्यादा ये पर्सन जो है, मुझे ये भी लग रहा है कि शायद इनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, कुछ तो है। हो सकता है इनकी फैमिली में ऐसा हो कि यही अकेले हैं सब कुछ करने के लिए, या फिर ऐसा हो सकता है कि और भी कई लोग हैं लेकिन कोई साथ देने वाला नहीं है, ठीक है ना। एंड सबसे बड़ी चीज़ ये कि ये सोचते बहुत ज़्यादा हैं, इतना होता नहीं है जितना बना लेते हैं चीज़ों को। सो अगर हम देखें कि नेक्स्ट आने वाले 2 महीनों में इनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, तो गाइस ये आपके पास आएंगे, आपसे बात करेंगे, ठीक है ना, और आपसे फिर से एक नई शुरुआत आपके साथ करने की कोशिश करेंगे, कहेंगे आपसे। लेकिन गाइज मैं एक बात बताऊं, मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि डायरेक्टली आएंगे। मुझे ऐसे लग रहा है कि हो सकता है ये अपने किसी फ्रेंड को भेजें आपके पास में, ठीक है, या फिर ऐसा हो सकता है कि ये इनडायरेक्टली आपसे बात करें। जैसे अगर इन्होंने आपको ब्लॉक करके रखा है तो ये आपको अनब्लॉक कर देंगे और तुरंत मैसेज नहीं करेंगे। ये क्या करेंगे, आपको अनब्लॉक करेंगे, फिर स्टेटस वगैरह डालना शुरू करेंगे, ठीक है ना, और ये एक्सपेक्ट करेंगे कि आप इनके स्टेटस को देखो, फिर आप अपनी तरफ से इनसे बात करो। ये इनकी कोशिश रहेगी। ये आएंगे तो ज़रूर अनब्लॉक भी करेंगे आपको अगले 2 महीनों में, लेकिन ये अपनी तरफ से बात शुरू नहीं करेंगे। करेंगे भी तो जैसे हाय बोल दिया, हाय हेलो व्हाट्सअप, <laughs> ठीक है ना, ये इस तरीके से इनका बिहेवियर होगा। यस, मैसेजेस देख लेते हैं गाइस इनकी तरफ से। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इनकी फैमिली की तरफ से भी इश्यूज हों, क्योंकि यहाँ पर ये जो कार्ड है ना ये बताता है, तो मे बी इनकी फैमिली की तरफ से इश्यूज हों, उनको लग रहा हो कि फैमिली नहीं मानेगी। ओके, लेकिन कुछ लोगों के लिए होगा, सभी के लिए नहीं। तो यहाँ पर है आपके लिए I am waiting for the final judgement. Okay, I love you and my family as well. I shall have to choose one of the two. I am confused. See, मैंने कहा था ना <laughs> मैंने अभी कहा और देखिए मैसेज आ गया। I am afraid of being judged by you. See, इनको लगता है कि आप इनको जज कर दोगे, इन्होंने जो भी किया है ना पहले, उसके लिए। यहाँ पर है आपके लिए I need your love, I need your support, I need you, you are my healer. Okay, तो जैसे कि मैंने बताया था कि हो सकता है कि जब आप लोग मिले उस वक्त ये भी किसी कार्मिक सिचुएशन से बाहर निकले और आप भी, तो कहीं ना कहीं आप इनको एक हीलर के जैसे लगते हो। उस वक्त आपने इनको संभाला, लेकिन इनके अपने खुद के इश्यूज रहे हैं जिसकी वजह से ये पीछे हट गए। चलिए देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। ओके, ब्लू आईज, तो हो सकता है इनकी ब्लू आईज हो या आपकी। Loves you with passion and waiting for the same from you. Okay, ये यूनिवर्स की तरफ से है message guys. I love you but can not accept it. Okay, I am jealous of you. <laughs> और यहाँ पर क्या है, बोल दो ना ज़रा, ये सॉन्ग है उनकी तरफ से आपके लिए। एंड अगला मैसेज देखते हैं। It is hard for me to differentiate between wrong and right. मैंने कहा था ना इनके दोस्त या इनके साथ वाले कुछ ऐसे हैं जो अच्छे नहीं हैं, लेकिन उनको नहीं समझ आता। कॉल मी एंड सी, मैंने कहा था ना ये आपसे ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप इनसे बात करो। हीलर, फिर से हीलर आया है। And my mother will never accept it, वही फैमिली मैंने बोला ही था। Forgive me, I am thinking to surprise you. तो ये आपको सरप्राइज देना चाहते हैं, बेशक ये कुछ बनना चाहते हैं उसके बाद ही आना चाहते हैं। समर तो हो सकता है समर में आप लोगों की बात हो या बर्थडे हो या मिले हो आप, मैरिज प्रपोजल, वेडिंग <laughs> हो सकता है आपको प्रपोज कर दें। And I am exhausted, okay, तो थक चुके हैं, इसीलिए यहाँ पर 10 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आया था। क्यों चलती है पवन, तो ये सॉन्ग आपको डेडिकेट करना चाहते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स भी आपके लिए। ये काफ़ी कुछ है यहाँ पर <laughs> मुझे नहीं पता क्या आएगा, मैं इधर देख लेती हूँ।
ओके गाइस, देखते हैं क्या आया है आपके लिए। क्या है यहाँ पर? प्रे, तो आपके लिए आया है कि आप प्रे कीजिए, ठीक है। W, तो हो सकता है इनका नेम शुरू होता हो W से, या आपका। ट्रस्ट एंड फेथ, आपको ट्रस्ट रखना है, फेथ रखना है, प्रे करना है, ट्रस्ट रखना है एंड फेथ रखना है। <laughs> ओके, लव योरसेल्फ, अपने आप को प्यार कीजिए, आप लोग सीखिए, ठीक है। और है आपके पास टेक एक्शन, तो टेक एक्शन मुझे यही लग रहा है कि यही आपने सीखना है कि आपको खुद को कैसे प्यार करना है। के हो सकता है आपका नाम शुरू होता है या इनका। F है यहाँ पर आपके लिए, एंड यहाँ पर आया है T, okay. और क्या है यहाँ पर है D, okay. E है यहाँ, ये एक और है आपके लिए, do not expect. Okay, तो यहाँ पर यूनिवर्स आपसे कहना चाहती है कि आप लोग प्रे करो, फेथ रखो और कुछ आशा मत रखो, ठीक है, सरेंडर कर दो। ऑलराइट, यहाँ पर आई फिर से आया है, तो क्वेश्चन मार्क, यानी कि आपके मन में काफ़ी सारे सवाल हैं, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने जवाब दिए हैं। <laughs> एक्स है यहाँ पर आपके लिए 8, तो यस साइकिल रहा है आप दोनों के बीच में, एंड हो जाएगा बेशक। स्माइल कीजिएगा, हो सकता है इनकी स्माइल बहुत प्यारी हो या आपकी या आप दोनों की ही। <laughs> या कंफ्यूज्ड, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है और आप भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं। यहाँ पर है 6, रिंग है यहाँ पर, तो मैरिज एंड प्रपोजल का ये आया भी था, तो हो सकता है कि आपको प्रपोज कर दें, ठीक है। और यहाँ पर ये आया है जो बताता है अबंडेंस को, जो लोग ये जानते हैं उनको तो पता होगा इसको क्या कहते हैं, ठीक है, अबंडेंस के लिए होता है ये। एलिफेंट है यहाँ पर, तो मुझे ऐसे लगता है कि जो भी चीज़ें होने वाली हैं बहुत ही धीरे धीरे से होने वाली हैं और ये पर्सन काफ़ी कुछ प्लानिंग कर रहे हैं। प्लानिंग करने के साथ साथ ही ये आगे बढ़ेंगे। चैरिटी है आपके लिए, तो आप लोग चैरिटी करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है ना। एंड मैं दिखा देती हूँ बाबा की तरफ से भी आपके लिए क्या कार्ड्स हैं, एंड then हम रीडिंग यहाँ पर बंद कर देंगे। ट्रस्ट का कार्ड फिर से आया बाबा की तरफ से, तो आपको ट्रस्ट रखना है गाइस। ओके, फ्री will, देखिए यहाँ पर वही कार्ड्स आ गए हैं। कट, क्लियर एंड कैंसिल, तो यूनिवर्स और बाबा भी वही कह रहे हैं कि जो भी पास्ट में हो चुका है उसको हटा दें, भूल जाएं और नई शुरुआत करें। आपका बंदा भी वही कह रहा है और भरोसा रखने के लिए बाबा कह रहे हैं और सब कुछ छोड़ने के लिए कह रहे हैं कि आप ज़्यादा ना सोचें और सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दें और अपने टाइम पर सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी गाइज। तो ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, रेजोनेट करी हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरा channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.